पत्रीका खोलते हैं पंडी जी और केक देते हैं कि काल सर्प दोश है पत्रीका खोलते हैं और कह देते हैं पित्र दोश है उनसे मेरा निवेदन है जिसकी पत्रीका में काल सर्प दोश है पित्र दोश है उनसे निवेदन करूँगा यदि काल सर्प दोश है और आप तरंबके के कलश में शक्तर भर लो उसके चांदी के दो नागनागिन रख लो रविवार के दिन सिर के पास में जिस घर में सोते हो पलंग पर सोते हो उस पलंग के थोड़ी सी दूर पर उस कलश को रख लो सोंबार को इसनान करो सुभा जल्री उट कर दोनों नागनागिन की पूजन करो घर में किसी से ज़्यादा बात ना करो इसनान करकर पूजन करकर थोड़ा सकतोरी में कच्चा दूद लेकर उस नागनागिन पर चड़ाकर पूजन करकर सफेग फूल दो चड़ाकर उस कलश को लिजाओ और शंकर जी के शिवलिंग पर ऐसे अरपन कर दो कलश बापिस लियाओ नाग नागिन शक्कर सब चड़ाओ बापिस घर पर आओ घर पर आकर फिर एगवार इसनाम कर दो महाराज कितना भी भारी काल सर्प दोश क्यों नाओ पित्र दोश के